हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पे। आज का जो टॉपिक मैं आपके सामने यहाँ पे लेकर के आई हूँ वो है CIBIL का टॉपिक। CIBIL एक ऐसा टॉपिक है जो कि इन्वेस्टमेंट इन, आपका जो है इन्वेस्टमेंट को लेकर के देख लीजिए या फिर जो है लोन वगैरह को देख करके आप देखें तो ये टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है। फाइव मार्क्स का एक क्वेश्चन इसमें आराम से बन सकता है। साथ ही साथ जो है वन मार्क के जो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वहाँ पर ये टॉपिक बहुत ज़्यादा कवर हो सकता है। एक अच्छा खासा यहाँ पे आपका जो है फोर टू फाइव मार्क्स की रेंज आपकी बन सकती है एग्जाम के नज़रिए से। तो आज का टॉपिक शुरू करते हैं। So let's start the topic. CIBIL होता क्या है? देखिए, आपने कई बार देखा होगा, आप लेट सपोज आप कहीं पे किसी भी इंसान से मिलने जा रहे हो या फिर जो है अपनी लाइफ उसके साथ स्टार्ट करना चाह रहे हो, तो आप क्या चाहते हो कि उसके पास्ट में जो जो हुआ है, उसके पास के जो जो रिलेशनशिप हुए हैं, उसने किसका काटा और उसका किसने काटा, ये बात आपको पता रहे, ये आप चाहते हो, ये आपकी इच्छा होती है। Same goes with the banks and financial institutions. अगर वो किसी नए व्यक्ति को लोन देने जा रहे हैं तो वो जानना चाहते हैं कि भैया इसने पास्ट में किन किन लोगों से लोन ले रखा है, किन किन कंपनियों से लोन ले रखा है, किन किन बैंक से लोन ले रखा है, क्या इसने पहले कोई लोन ले रखा है या फिर बिल्कुल नहीं ले रखा, ये बिल्कुल मतलब पवित्र व्यक्ति है, अभी तक इसने कोई कांड नहीं किया हुआ, बिल्कुल मतलब अभी अभी गंगा जी से नहा के आया हुआ है, इसने कोई कांड नहीं कर रखा। तो या फिर जो है पहले इसने बहुत सारे लोन ले रखे हैं और सबको जो है धोखा देके भागा हुआ है और ये अभी मुझे टारगेट करना चाह रहा है। तो ये जो है बैंक्स जानना चाहते हैं। तो इसीलिए एक ऐसी आपकी कंपनी कह लीजिए कि credit information bureau India limited यानी CIBIL, जिसके पास हर उस व्यक्ति की इंफॉर्मेशन होती है जिसने कभी भी क्रेडिट कार्ड लिया हो या फिर लोन लिया हो किसी भी बैंक से, किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, और उसके बेस पे उसकी हिस्ट्री उनके पास अवेलेबल रहती है कि क्या इसने टाइम टू टाइम पेमेंट की है अपने ई एम आईज़ की, क्या इसने टाइम टू टाइम जो है अपने लोन की पेमेंट कर दी या फिर जो उस पर इंटरेस्ट बनता था वो पेमेंट कर दिया या नहीं, या कहीं ये जो है डिफ़ॉल्टर तो नहीं हो रखा। तो वो CIBIL जो है अपने पास डिटेल रखती है और उसको लेकर के हर उस व्यक्ति की जो है क्या करती है, वो एक रिकॉर्ड निकाल के रखती है, एक जो है स्कोर बना देती है कि भैया ये व्यक्ति बहुत अच्छा है, इसने अभी तक सारी पेमेंट की हुई है तो इसको जो है इतना स्कोर मिलेगा। वो एक तरीके से स्कोर करती है उसको, ताकि जो है आगे जब भी उसको लोन लेने जाना पड़े तो वो अपना वो CIBIL रिपोर्ट लेकर के जाए और दिखाए कि भैया देखो ये हमारी रिपोर्ट है, इसके अकॉर्डिंग हमने पिछले टाइम में जितने भी लोन लिए हैं सबको पेमेंट कर दिया है, कोई लोन नहीं चल रहा। तो एक तरीके से पूरी समरी आपकी CIBIL रिपोर्ट्स में आ जाती है। और ये कौन करता है? ये करता है credit information bureau India limited. So credit information company which maintains records of all credit related activities और ऑफ इंडिविजुअल एंड कॉर्पोरेट्स, यानी इंडिविजुअल एंड कॉर्पोरेट सिर्फ इंसान की नहीं बल्कि कॉर्पोरेट्स की, कंपनीज की भी जो है इनके पास डिटेल्स होती हैं। बाकी जो भी आपके जो है आपके जैसे इंडिविजुअल, एच यू एफ, कॉर्पोरेट्स, ये जितने भी टाइप के आपके पर्सनस होते हैं वो सब की रिपोर्ट्स उनके पास होती है। किस चीज़ की report? Credit credit related activities, यानी कि उधार से रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ उन्होंने की है।
It issue CIBIL score based on the information obtained from bank and financial institution. अब ये क्या करते हैं, बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से जो है इन्फॉर्मेशन गैदर करते हैं और उसके बेस पे जो है स्कोर दे देते हैं। CIBIL score is a third digit number, three digit number, माफ़ कीजिएगा, three digit number ranging from 300 to 900। अब ये जो स्कोर होता है ना, ये तीन डिजिट का स्कोर होता है जो कि 300 से लेकर के 900 के बीच में रहता है, ठीक है। 300 यानी सबसे ख़राब, 900 यानी सबसे अच्छा। 900 यानी कि इसने जब भी कोई क्रेडिट लिया या जब भी कोई लोन लिया, इसने टाइम टू टाइम पेमेंट कर दी, सब कुछ समय से किया, कोई जो है धोखाधड़ी नहीं की है, तो इसलिए उसको सबसे ज़्यादा हाई स्कोर मिलता है। वहीं 300 स्कोर बहुत बुरा होता है। तो कल को अगर आप जाकर के किसी बैंक के पास लोन लेना चाहोगे और अपना CIBIL SCORE दिखाओगे और वो 300, 400 इस तरीके के अप्रॉक्स होगा, तो बैंक जो है आपको लोन देने से बचेगा, या फिर अगर आपको लोन दिया भी जाएगा तो वो बहुत ज़्यादा हायर रेट पे दिया जाएगा। वहीं अगर 900 आपका स्कोर है, अच्छा खासा है, तो जो है बैंक क्या करेगा, बैंक आपको थोड़ा सा इंटरेस्ट रेट में कमी कर सकता है कि भैया चलो ठीक है, ये अच्छा व्यक्ति है, ये क्रेडिट अच्छा दे रहा है, तो इसको, इसके लिए थोड़ा सा हम क्रेडिट में रेट में थोड़ा सा कमी करने की कोशिश करते हैं। Which act as a measure of credit worthiness. अब ये जो रेंज है, ये जो आपका थ्री डिजिट नंबर है या स्कोर है, ये हेल्प करता है बैंक्स को जो भी आगे चल के उनको लोन देने वाला है कि इनकी जो है क्रेडिट वर्थीनेस उनको पता चल सके। तो ये जो है मेजर करती है credit worthiness of an entity और an individual. Higher the score better it is, जितना ज़्यादा हायर स्कोर होगा उतना बेटर वो होगा। There are four main factor that make CIBIL score. यहाँ पे चार मेन फैक्टर्स होते हैं जो कि CIBIL SCORE बनाते हैं। पहला पेमेंट हिस्ट्री, भैया पेमेंट हिस्ट्री बहुत अच्छी रही है तो थर्टी परसेंट उसका बनता है। क्रेडिट एक्सपोजर कि भैया इसने कितना क्रेडिट एक्सपोजर लिया है। क्रेडिट टाइप एंड ड्यूरेशन कि कितना क्रेडिट टाइप हुआ है, कितनी ड्यूरेशन रही है, एंड अदर फैक्टर्स। ये चार फैक्टर्स मैटर करते हैं जब CIBIL SCORE की कैलकुलेशन की जाती है। Next is your CIBIL, better CIBIL score provide better loan opportunity. जितना अच्छा आपका CIBIL SCORE होगा उतना बेटर जो है लोन अपॉर्चुनिटी आपके पास होगी। In the form of lower interest rate, lower interest rate मिल सकता है, लॉन्गर लोन ड्यूरेशन मिल सकता है कि चलो चार साल नहीं पाँच साल का मिल गया, और बिगर लोन अमाउंट और ज़्यादा अमाउंट भी मिल सकता है कि भाई इसका क्रेडिट वर्थीनेस अच्छा है तो चार करोड़ की जगह पाँच करोड़ हम दे सकते हैं। To improve CIBIL one should avoid late payment. अगर आपको अपना CIBIL बेटर करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अवॉइड करनी पड़ेगी late payments of E M I, E M I की लेट पेमेंट्स जो आप करते हो वो आपको अवॉइड करनी पड़ेगी, और क्रेडिट कार्ड की जो आप जो है रीपेमेंट्स या पेमेंट्स जो है वो अगर अवॉइड कर रहे हो, लेट कर रहे हो, तो वो भी आपका CIBIL ख़राब कर सकता है। देखो CIBIL का मतलब सिर्फ और सिर्फ लोन से नहीं होता बल्कि क्रेडिट कार्ड से भी होता है, तो उनकी पेमेंट्स को भी आपको ध्यान देना पड़ेगा। और miss payments of E M I और क्रेडिट कार्ड्स, और अगर आप मिस कर देते हो अपनी E M I payments, credit card की पेमेंट्स, तो वो भी आपका CIBIL SCORE ख़राब कर सकता है। सो ये था गाइज आज का हमारा टॉपिक जहाँ पे हमने CIBIL के बारे में पढ़ा as well as CIBIL SCORE को भी बहुत ज़्यादा कवर किया। सो, आज के वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care of yourself and take care of your health.